दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, जोहार। मैं हूं राजेश पांडे और आपने देखना शुरू कर दिया है Munaadi Chaupal. तो आज हम Munaadi Chaupal में बात करेंगे हाथियों की समस्या की, एक ऐसी समस्या जो यहाँ के लोगों के लिए जानलेवा बन चुका है और जिन्हें हाथियों से बचाने की जिस विभाग की जिम्मेदारी है वो विभाग चैन की नींद सो रहा है और लोगों की रात की नींद हराम है, दिन का चैन हराम है। तो देखिए हम आपको दिखाते हैं, कैमरामैन से बोलेंगे, ये देखिए आपको दिखाते हैं कि ये, ये देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये, ये हाथियों के पैर के निशान है और हाथी इस रास्ते से रात में आया। और ये देखिए ये, ये भी हाथी के पैर के निशान है, देख सकते हैं कि कितना विशालकाय हाथी होगा। और ये देखिए आपको दिखाते हैं ये घर की स्थिति है और इस घर को रात में करीब तीन बजे हाथी ने तोड़ने का प्रयास किया। दंतैल हाथी था बताते हैं, वो काफ़ी खतरनाक हाथी है, काफ़ी लंबे समय से इस इलाके में घूम रहा है। और ये देखिए एक घर का नज़ारा, किस तरह से घर को तोड़ने की कोशिश की गई थी। और ये घर, घर के बाजू में एक कमरा है, वहाँ पर एक महिला जो विधवा है, एक नौ साल के बच्चे के साथ में सो रही थी। हाथी आया, हाथी ने हाँ, घर तोड़ने की कोशिश की, लेकिन ये इस परिवार के साथ जो घर में सो रहा था ये न तो भाग सकता था न तो घर में रह सकता था। आखिर में इन्होंने भगवान के ब-, खुद को भगवान के भरोसे किया और किसी तरह इनकी जान बची। तो जो घर के जो मालकिन है, घर की महिला है, हम उनसे बात करते हैं। जी बताएं, ये रात में, रात में हाथी आया था?
हाँ, तीन बजे रात को आया हाथी और तोड़ने का आवाज़ आया कि घर को तोड़ रहा था, बर्तन सब आवाज़ आया, तभी पता चला कि हाँ कि देवता आया है बोल के। मैं नौ साल का मेरा बेटा है, उसको उठाई, फिर उसको उठाई, फिर हाथ से इसको पकड़ी पटराई। उसके बाद में बोल कि भगवान है, मेरे को बचाना है बचाना बोल के मैं विनती प्रार्थना शुरू कर दी। मैं
हाथी देवता क्यों बोलते हैं आप लोग, किस तरह से, मतलब हाथी देवता क्यों बोलते हैं हाथी को?
देवता ही बोलते हिंदू लोग देवता सब, तो भी मैं भी हाथी नहीं बोलने पाती तो देवता ही बोली मैं।
अच्छा, नहीं तो जब, जब रात में आया तो आप लोग पता कैसे चला कि हाथी आया है?
हम्म। कि आवाज़ आया, घर को धंसने का आवाज़ आया।
अच्छा।
हड़हुड़ किया।
अच्छा।
तो मैं जान दी कि हाँ कि आया है बोल के।
तो भागने की कोशिश नहीं की आप?
नहीं की भागने का, बाहर निकलूंगी तो कहाँ दौड़ाएगा मेरे को बोल के, नहीं दौड़ा, हम निकले बाहर।
जी।
घर में तो घर में हो।
अच्छा।
हम्म।
तो नहीं, और घर को अगर तोड़ देता और घर में घुस जाता तो हाथी?
अंदर घर के अंदर घुसता तो चलो भगवान बचाना बचाता ना, मार डालता घर में।
अच्छा।
दोनों माँ बेटे को क्या बोलेंगे।
नहीं तो डर तो काफ़ी लग रहा होगा ना?
डर तो बहुत लग रहा, डर से काँप भी रही थी।
जी, साथ में बच्चा भी था।
हाँ, बच्चा भी था साथ में, बच्चा को पकड़ ली थी मैं हाथ में।
देख सकते हैं उस खौफनाक रात का आप एहसास कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिसके जिसके सामने मौत खड़ी हो और वो ना तो भाग सकता है, नहीं घर में रह सकता है, तो कितनी भयावह रात होगी, कितना आ, कितना खौफ होगा इनके मन में और किस कदर से परेशान होंगे। तो चलिए हम आपको और दिखाते हैं ये नज़ारा, और भी लोगों से पूछते हैं।
हाँ ठीक है।
अच्छा, आप लोग के गांव में हाथी आते हैं, आप लोगों को पता नहीं चलता है?
नहीं, हम लोग को पता चलता है क्योंकि हम लोग के पास से ये क्या बोलेंगे, हम लोग को कुत्ता उत्ता रहता है ना, तो ना ये उसका आहट को सुन के ना वो बहुत दूर से वो उनका नाक में जो है कुत्ता का में वो भौंकना शुरू कर देता है ना, तो वो आती है, हाथी आती है तो कुत्ता भाग जाता है घर से बाहर।
अच्छा,
हाँ, घर के सामने आता है तो कुत्ता भाग जाता है, कुत्ता के पीछे भाग जाती है हाथी, तो घर के सामने नहीं आता है हम लोग के पास।
नहीं मतलब हाथी आता है इसकी जानकारी कुत्ते से मिलती है आप लोगों को?
हाँ हाँ, कुत्ते से मिलते हैं हम लोग को जानकारी।
और फॉरेस्ट वाले?
फॉरेस्ट वाले लोग को ना, उनको तो कैसे बोलेंगे, वो लोग नाम मात्र के लिए हैं उन लोग।
नहीं तो हाथी मित्र दल भी तो बनाया गया ना गांव में।
फॉरेस्ट हाथी मित्र बनाए हैं ना, लेकिन वो भी नाम मात्र के लिए हैं, उन लोग भी कुछ काम नहीं करते हैं हाथी मित्र दल वाले।
नहीं तो मुनादी तो करवाते होंगे ना कि गांव में हाथी?
मुनादी की जितना चौपट करेगा, हम लोग खेती बाड़ी को पूरा चौपट करते हैं, पूरा धान तो पूरा रान बान जैसे जैसे कि हम लोग का फूटता है धान ना, फिर जैसे कि उसका दूध आ जाता है, फिर मीठा लगता है उसका फल, तो खाते पीते हैं। उसका मुनादी क्या मिलता है, सौ रुपया दो सौ रुपये मिलता है, एक एकड़ दो एकड़ का सौ रुपये दो सौ रुपये मिलता है मुनादी।
नहीं नहीं नहीं, लेकिन वो आ, नहीं नहीं, गांव में जब हाथी आते हैं तो फॉरेस्ट वालों को तो पता चलता है ना, तो, तो वो लोग नहीं बताते आप लोगों को?
वो भी नहीं मिलता है, वो भी। हाँ तो पता चल जाता है, पता चलता है, लेकिन नहीं तो वो लोग बताते हैं कि हाँ यहाँ पर बढ़िया फोटो लेंगे, यदि इससे हुआ वैसे करो, वो क्या करते हैं वो समझ में नहीं आता है हम लोग को, और हम लोग को नहीं मिलता है कुछ।
नहीं तो जानकारी आप लोगों को देते हैं कि नहीं कि गांव में हाथी है?
देते हैं, देते हैं हम जानकारी, लेकिन कुछ नहीं मिलता है।
नहीं नहीं, फॉरेस्ट वाले जानकारी आपको देते हैं कि नहीं?
जानकारी वो लोग क्या देंगे पता नहीं, वो लोग क्या करते हैं समझ में नहीं आता है, हम लोग को नहीं बताते हैं कुछ को, जो इसमें नियम कानून है ना उसको नहीं बताते हैं।
देख सकते हैं गांव के लोग हैं, आ, इनका कहना है कि हाथी जब इनके गांव में आते हैं तो इन्हें तो इन्हें फॉरेस्ट के ज़रिए पता नहीं चलता है।
हाँ, जो मुआवजा मिलना है ना,
इन्हें जब रात में जब कुत्ते भौंकने चालू करते हैं तब इनको पता चलता है कि गांव में हाथी आ गया है, कुत्ते भागते हैं।
हाँ नहीं मिलता है।
तो ये ये बिल्कुल ये मतलब इनको प्राकृतिक तरीके से जानकारी होती है, लेकिन टेक्निकल तरीके से इनको बताया नहीं जाता। हालांकि हाँ, मतलब हाथियों की आवाजाही की जानकारी के लिए कई सारे ऐप्स बनाए गए हैं, व्हाट्सएप ग्रुप बनाए गए हैं, ड्रोन कैमरा है और ड्रोन कैमरा के जरिए जानकारी ली जाती है कि इलाके में कितने हाथी हैं।
फॉरेस्ट वालों का गलती है।
और व्हाट्सएप ग्रुप हर गांव में एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है और गांव के लोगों को उस ग्रुप में जोड़ा गया है और गांव के लोगों को इसकी जानकारी दी जाती है कि आज आपके इलाके में इतने हाथी हैं, सावधान हो जाइए, अलर्ट हो जाइए। गांव में मुनादी करवाने का भी प्रावधान है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होता है। हाथी मित्र दल भी बनाए गए हैं। चलिए हम और लोगों से बात करते हैं।
ये फॉरेस्ट के लोगों को फॉरेस्ट के लोग आप लोगों को बताते नहीं कि मतलब कैसे क्या हो रहा है?
नहीं, अभी तक तो फॉरेस्ट वाले से अभी जानकारी अपने गड़ाकटा पंचायत में मिली नहीं है। आज से दो तीन साल पहले जब हाथी का झुंड आया था उस समय फॉरेस्ट वाले आते थे, लेकिन अभी फ़िलहाल इस सत्र में तो अभी जब से हाथी का आवागमन हो रहा है फॉरेस्ट वाले नहीं आए हैं।
कब से हाथियों की आवाजाही हो रही है कुछ?
हाथियों का आवाज़ तो पूरा साल भर चल रहा है। बरसात का मौसम हो, ठंड की मौसम हो या आपका गर्मी का मौसम हो, हमेशा आवागमन रहता है।
सी मतलब किस मौसम में हाथी ज़्यादा आते हैं?
इसी फ़सल के मौसम में, बरसात के मौसम में।
क्या क्या मतलब वजह क्या होती है? मतलब क्या अट्रैक्शन क्या होता है गाँव के प्रति उनका? बस्ती में कैसे घुस जाते हैं?
बस्ती में घुसने का वही है कि विशेष तो क्या है कि जंगल में उनके लिए खाने पीने के लिए पर्याप्त तो है नहीं है, इसी कारण से वो बस्ती में घुस जाते हैं।
बस्ती में क्या मिलता है उनको हाथियों
बस्ती में उनको धान मिल जाता है, रखा हुआ उनका चावल मिल जाता है। घर का दीवार को तोड़ते हैं, बोरे में जो रखे रहते हैं खाद्यान्न सामग्री उसको निकाल करके खाते हैं।
कटहल वगैरह का वो के महक से भी आते हैं, शराब की खुशबू से भी आते हैं वो लोग?
हाँ, शराब की खुशबू और कटहल के महक से भी आते हैं।
अच्छा, नहीं तो एक चीज़ जो आप अभी जो बता रहे थे कि सायरन की व्यवस्था होती है, मतलब जो फॉरेस्ट के लोगों को पता चलता है कि गांव में हाथी है, सायरन बजाते हैं तो गांव के लोगों को पता चल जाता है, सायरन उनका, ऐसी की व्यवस्था?
हाँ, खरीझरिया पंचायत में लगाया गया है सायरन, हमारे गड़ाकटा पंचायत में सायरन नहीं लगा है। तो जिस परिक्षेत्र से हाथी का आवागमन जो होता है उस परिक्षेत्र में यदि अगर सायरन लगा दिया जाए तो बस्ती के अंदर में हाथी नहीं आएगा और इस तरह का नुकसान नहीं होगा। इसलिए मैं अनुरोध करता हूँ कि फॉरेस्ट विभाग से कि सायरन लगाने का कृपा करेंगे।
डर तो काफ़ी लगता होगा ना?
हाँ, लगता है, लगता है, उतना बड़ा जानवर है, लगता है।
मतलब मतलब हाथी तो सीधे मार ही देते हैं ना लोगों को।
हाँ, मार देते हैं जी।
तो देख सकते हैं गांव के लोग, गांव के लोगों में काफ़ी खौफ है और इन्हें खौफ से निजात दिलाने के लिए कोई भी सामने नहीं आ रहा है। फॉरेस्ट विभाग के पास कई सारे नियम हैं, कई सारे कानून हैं, कई सारे व्यवस्थाएं हैं, कई संसाधन हैं, लेकिन उन संसाधनों का उपयोग अगर होता है तो गांव के लोग इतने खौफ में नहीं होते और नहीं मरने की स्थिति होती। बहरहाल घर के लोगों की जान बच गई है, घर के लोग राहत के सांस ले रहे हैं, लेकिन ये उधार की ज़िंदगी आखिर कब तक? कब जागेगा फॉरेस्ट, कब जागेगी सरकार और कब इन्हें खौफ से निजात मिलेगा? आ, तो देखिए आज हम जहाँ पर हम खड़े हैं उससे आगे में आगे में एक बस्ती है, लोटा पानी, फिर आगे में मयूर चुंदी है, दुलदुला का क्षेत्र है ये।
लोटा पानी। मयूर चुंदी।
तो तो अच्छा, ये हाथियों का क्या है ये आप लोगों के यहाँ, मतलब आवाजाही है कि नहीं?
पूरा आवाजाही है, पूरा घर सामने आके पूरा खा रहा है, पूरा बाड़ी उड़ी में घुस के पूरा खा रहा है।
हाँ,
पूरा जो मकई उकई लगाए हैं सबको खा जा रहा है।
नहीं तो
कटहल उठल जो था उसको सबको घास उस के सब खा जा रहा है।
नहीं तो आप लोगों को पता चलता है कि नहीं कि हाथी आएगा?
चलता है लेकिन भगा नहीं पाते हैं, भागबे नहीं घलता है। एक दिन रात भर नहीं सोए हैं।
अच्छा।
हाँ हाथी का वो घरे से नहीं भागा, घर सामने से वो खड़ा हो गया, वो काका को खा के वो खड़े हो गया, ऐसे ही नाड़ में वो खड़ा हो गया, भागबे नहीं किया।
फिर?
उसके बाद सुबह चार बजे टाइप से हम लोग अपना घर घुस गए सब अपना अपना, तो अपना से मन से कटहल को खाया, उसके बाद भाग गया।
अच्छा, तो हाथी तो सीधे जान मार देते हैं ना?
हाँ वो दौड़ाने भी खोता है, दौड़ाता है भी पूरा डेंजर, लेकिन घर घुस जाते हैं हम लोग सब।
अच्छा।
पूरा हाथी का इलाका है हम लोग का जमचुआ क्षेत्र में और चुंदी में पूरा इधर।
तो फॉरेस्ट वाले कुछ?
फॉरेस्ट वाला तो कभी नहीं आता है, कभी आता है तो रोड में खाली आता है और दो तीन दिन को देखेगा, उसके बाद फोटो ले लगा, तुरंत घर आ जाता है कुनकुरी।
नहीं तो हाथी मित्र दल भी तो बनाया गया है ना गांव में?
नहीं कुछ नहीं, हम लोग साइड में कुछ नहीं है, नहीं बनाए हैं।
अच्छा। ए, मतलब हाथी मित्र दल भी नहीं बनाया गया है?
नहीं, नहीं बनाए हैं।
तो गांव में मुनादी होती है कि नहीं कि मतलब हाथी आने वाले हैं आप गांव में, चाहे हाथी हैं सावधान हो जाइए आप लोग, अलर्ट हो जाइए, ऐसा कुछ?
कोई कुछ नहीं, अपना जो जगता है तो निकलता है, घर सामने आ जाता है तो पूरा बस्ती इकट्ठा होकर निकलते हैं, नहीं तो कोई नहीं।
मतलब रात ही, ए, रात में जागरण करते हैं आप लोग?
हाँ रात भर जागरण करना पड़ता है, नहीं भागता है तो रात में दो बजे तीन बजे तक रह जाते हैं।
बराबर हम लोग का कटहर उठहर को
हम्म, हम्म।
हाँ।
पूरा गिरा दिया, फिर धान उनको जेठ में खा के खत्म कर दिया।
तो, तो देखिए ये, खैर ये आंकड़े को बताने की ज़रूरत नहीं है, सब जानते हैं कि हाथियों से अक्सर लोगों की मौत होती है। हाथी अक्सर अभी कुछ दिन पहले ही
अभी हम लोग का पंद्रह रोज हो रहा है, एक औरत को मार दिया, पूरा ये पूरा खत्म हो गया, दांत लगा दिया है पूरा, अमेरिका पूरा हॉस्पिटल में है अभी।
हम लोग का कटहर उटहर पूरा खा दिया, जेठ में पूरा धान खा दिया।
ए, पन, हाँ ढोंगा अम्बा वाला गोविंद का घरवाली को।
तो देख सकते हैं अभी कुछ दिन पहले ही दो लोगों की मौत हुई है हाथी से। ये एक महिला की मौत हुई थी, एक किसान की मौत हुई थी। और अक्सर यहाँ, यहाँ हाथियों से कुचले जाने की खबर आती है, लोगों की मौत होती है। लेकिन ये मौत और इस मौत का मंजर का न तो विभाग पर कोई असर होता हुआ दिख रहा है, न ही सरकार पर। बहरहाल सरकार की नींद कब खुलेगी, प्रशासन अपने संसाधनों का सही उपयोग कर, ए, कब करेगा, ये बहुत सारे सवाल हैं और इन सारे सवालों का जवाब हम अधिकारियों से लेंगे और उनका जवाब आप, आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए आपका अपना चैनल Munaadi Chaupal। नमस्कार।